रैंक का। तो देन हम मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट। ये हमने आज जस्ट देखा है प्रोडक्ट को कैसे फाइंड आउट करते हैं। हीलियम टेन में मैंने आपको बताया, इसके बाद मैंने keepa के दो मेथड के थ्रू मैंने आपको दो तरीके से क्राइटेरियाज को चेंज करके बताया, एंड एज वेल मैंने आपको मैनुअल वे से बताया कि मैनुअल वे से प्रोडक्ट को कैसे फाइंड आउट करते हैं। अच्छा, एक ना मेथड होता है chain reaction, उसको एक्सप्लेन करते हैं एक सेकेंड। इसमें कोई प्रोडक्ट फाइंड आउट करते हैं तो जंगल स्काउट में जब प्रोडक्ट को हम निकालते हैं ना, तो उसके थ्रू हम देखते हैं किसी प्रोडक्ट को कि हम chain reaction के थ्रू भी हम प्रोडक्ट को फाइंड आउट करते हैं। Chain reaction क्या है इसमें हम डिस्कस करेंगे। अब ये देखें, ये अगर प्रोडक्ट देखें ना तो ये नो डाउट के सेवन सेलर हैं और इसका वैसे भी ये वेट जो है ना वो टू पॉइंट एट सेवन है और वेरिएशन थ्री है, स्टैंडर्ड पार्सल है, बट फिर भी इस तरह की प्रोडक्ट में हम नहीं जाएंगे। क्यों? क्योंकि ये इलेक्ट्रॉनिक है, ओवरऑल उसका वेट स्टैंडर्ड ही आ रहा है, बट ये इलेक्ट्रॉनिक टाइप थी, सो डैट्स वाई इसमें हम नहीं जाएंगे। अब ये देखें, लेट्स सपोज कि मैं आपको chain reaction बताने जा रही हूँ कि chain reaction में हम क्या करते हैं। हमने क्या करना है कि इसको अमेज़न पे ओपन करेंगे इस प्रोडक्ट को। ये बूमर बॉल इस टाइप की कोई प्रोडक्ट है। अब ये लिस्टिंग पेज जो हमारे पास आ गया ना, इसमें हमने क्या करना है कि chain reaction में आपको बताने जा रही थी कि इसमें हमने देखना है कि सेलर कितने बैठे हैं, टू सेलर हैं। लेट्स सपोज के टू सेलर हैं, इसमें सेलर में हम जाएंगे और सेलर में सिर्फ दो ही सेलर थे, ठीक है। इसमें हमने क्या करना है कि एक सेकेंड, इसको नेक्स्ट टैब में ओपन कर लेते हैं, तब ये सेलर हम इजी वे से उस पर मूव ऑन कर सकते हैं। अच्छा, ये इस पे ना हमें सेलर का बता रहा है और सेलर में हमने डाइव करना है, बट ये ओपन हो जाए। अच्छा ये है, अच्छा ये है ना सेलर, दो ही सेलर इसमें बैठे थे। हमने क्या किया कि सेलर में न्यू ऑफर काउंट में हम गए और ये जो सेलर हमें यहाँ पे शो होंगे ना, ये सिर्फ दो ही इस प्रोडक्ट के शो हो रहे हैं। हमने क्या किया कि इसको ना नेक्स्ट टैब में ओपन कर दिया इस सेलर को।
अच्छा, यहाँ पे आप ये देखिएगा, इसकी प्रोडक्ट्स में हम जाएंगे कि ये सेलर और कौन कौन सी प्रोडक्ट्स स्टोर में सेल आउट कर रहा है। ये प्रोडक्ट ये देखें, इसके अलावा, इस प्रोडक्ट के अलावा और भी प्रोडक्ट्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा सेल आउट हो रही हैं, यानी वो कर रहा है। अब इसमें मैं क्या करूँगी कि इसमें मैंने ना किसी एक सेलर का एसन जो है वो कॉपी करना है। मिसाल के तौर पर यही प्रोडक्ट देख लेते हैं, तो इसका एसन जो है यहाँ से ये देखें कॉपी, ये देखें ये प्रोडक्ट है और इसका एसन ये है। यहाँ से ये कॉपी किया, कॉपी करके ना यहाँ से कॉपी किया और कॉपी करके तो हम क्या करेंगे कि अमेज़ोन वाले पेज में आएंगे, ठीक है। यहाँ पे ओपन कर लेते हैं न्यू टैब amazon dot co dot U K, उसमें हम जाके ना तो amazon dot co dot U K में इसी एसन को जो है ना वो पेस्ट कर देंगे। आपको आवाज़ आ रही है ना इरम?
जी आ रही है।
ये मैं chain reaction आपको बताने जा रही हूँ कि chain reaction हम किस तरह से करते हैं। उसके बाद हमने ना एक सेकेंड ये ओपन हो जाए। अच्छा, वहाँ से मैंने उसी प्रोडक्ट को ओपन किया है और उसी में से किसी एक प्रोडक्ट को यानी कि एसन को कॉपी किया है और वो यहाँ पे आके हम ना ये देखें, अब उसी वही प्रोडक्ट हमारे पास आ गई है ना सामने। अब हमने क्या करना है, इसको नए टैब में ओपन करेंगे। ये मैं chain reaction बताने जा रही हूँ। अच्छा, अब मज़ीद हम क्या करेंगे कि इसी प्रोडक्ट के ये देखिए थर्टीन सेलर, वहाँ पे टू सेलर थे जिनमें से हमने दो सेलर के न्यू ऑफर काउंट में हम गए थे, वहाँ पे किसी एक प्रोडक्ट पे ओपन किया, उसमें हमने देखा कि वो और मज़ीद कौन कौन सी प्रोडक्ट सेल आउट कर रहा है, उसमें से किसी एक प्रोडक्ट के एसन को कॉपी किया, यहाँ पे आके Amazon amazon dot co dot U K में पेस्ट किया। अगेन हमने देखा कि इसमें न्यू ऑफर काउंट कितने हैं। अगेन हम किसी एक सेलर में मज़ीद चले जाएंगे और इसी तरह हमें प्रोडक्ट्स wholesale की ना मिलती जानी है। ये इतना इफेक्टिव मेथड है ना कि ये बहुत ज़्यादा, इवन दो कि मैं आगे जो आपको ब्रांड हंटिंग या डिस्ट्रीब्यूटर के थ्रू बताऊंगी ना, वो भी मैं आपको बताऊंगी कि ये मेथड कितना इफेक्टिव है, कि चेन मेथड के थ्रू लोग बहुत ज़्यादा ब्रांड हंटिंग करते हैं। तो आपने इसको ना ज़रूर एक्सप्लोर करना है। सेम मिसाल के तौर पर अभी मैं चेन चेन ही है कि मैं आई तो जस्ट न्यू ऑफर काउंट के थ्रू ही यहाँ तक आई हूँ ना। अब मज़ीद मैं न्यू ऑफर काउंट, ये देखें न्यू ऑफर काउंट, इसको मज़ीद मैं ओपन करूँगी। सेम लाइक that मैं इसकी और प्रोडक्ट्स को एक्सप्लोर करूँगी, कौन कौन सी प्रोडक्ट्स हैं इसके पास।
इस सेलर के पास प्रोडक्ट्स देखेंगे, फिर प्रोडक्ट्स में फर्दर हम किसी एक प्रोडक्ट को, ये देखें मल्टीपल प्रोडक्ट सेल आउट कर रहा है ये सेलर, फिर ये देखें, फिर हम क्या करेंगे, यहाँ से मज़ीद किसी एक एसन को कॉपी करेंगे, फिर अमेज़न के पेज पे जाके तो अगेन हम इसको ना रिपीट करेंगे। मिसाल के तौर पर मैं दोबारा इसको एक्सप्लेन करती हूँ। मैंने क्या किया है कि फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल मैंने यानी कि देखा कि प्रोडक्ट्स जो है वो न्यू ऑफ़र काउंट में कितनी थी। न्यू ऑफ़र काउंट में जब देखा तो दो प्रोडक्ट थी और न्यू ऑफ़र काउंट में जाके किसी एक सेलर के ऊपर क्लिक किया, उसके स्टोर फ्रंट में गई। स्टोर फ्रंट में जाने के बाद किसी एक प्रोडक्ट के एसन को कॉपी करके अमेज़ोन के यहाँ पे आके पेस्ट किया, ठीक है, अमेज़ोन की सर्च बार में। अगेन वही प्रोडक्ट ओपन हो गई, उसको ओपन करके न्यू टैब में न्यू सेलर जो थे उनमें फिर हम मज़ीद हर सेलर के यानी स्टोर फ्रंट में जाके मज़ीद प्रोडक्ट्स को एक्सप्लोर कर सकते हैं। ज़ाहिर सी बात है, अगर लेट्स सपोज कि ये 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 वाला सेलर है ना, तो ये ये देखें ये सेलर है, तो ये सेलर मैंने ओपन किया, तो अब ये देखें ये सिर्फ यही प्रोडक्ट नहीं सेल आउट कर रहा था, ये ये भी कर रहा है, ये भी कर रहा है, ये सारी होलसेल की प्रोडक्ट्स हैं। बताने का मकसद ये है कि ये बड़ा ही इफेक्टिव और ईजी मेथड है आ, ये chain reaction वाला, ये आप ज़रूर इम्प्लीमेंट इसको कीजिएगा। प्रोडक्ट को भी ऐसे फाइंड आउट करते हैं और इवन दो कि ये देखिए ब्रांड्स को भी ऐसे फाइंड आउट करते हैं। ब्रांड हंटिंग इंशाल्लाह डिस्ट्रीब्यूटर, सप्लायर, मैन्युफैक्चरर किस तरह से हमने फाइंड आउट करनी है, ये अगले लेक्चर में मैं आपको ना कंप्लीट वे से गाइड करूंगी। जस्ट आपने आज का लेक्चर जस्ट यही था कि ब्रांड हम प्रोडक्ट्स को किस तरह फाइंड आउट करते हैं होलसेल की। तो ये लास्ट वन मेथड मैंने आपके साथ ब्रीफली एक्सप्लेन किया है कि हम ना ब्रांड हंटिंग chain reaction के थ्रू किस तरह से फाइंड आउट करते हैं। होपफुली ये आपको क्लियर हो गया होगा। और राइट now मैं अगेन रिपीट कर दूं, हमने हीलियम टेन के थ्रू देखा कि प्रोडक्ट्स को कैसे फाइंड आउट करते हैं। देन हमने chain reaction में स्टार्ट हमने यहाँ से लिया था, प्रोडक्ट को क्राइटेरिया लगा के प्रोडक्ट को हीलियम टेन में फाइंड आउट किया, किसी एक प्रोडक्ट पे क्लिक किया, देन उसको जब अमेज़न पे ओपन हो गई उसके न्यू सेलर में गए, देन उसके न्यू सेलर में जो सेल यानी कि सेलर प्रोडक्ट को सेल आउट कर रहे थे उनमें हम मज़ीद हमने एक किसी सेलर को सिलेक्ट करके उसके स्टोर फ्रंट में गए। उसके स्टोर फ्रंट में जाने के बाद हमने फर्दर देखा वो कौन सी प्रोडक्ट सेल आउट कर रहा है, किसी एक प्रोडक्ट के एसन को कॉपी किया, अमेज़न की सर्च बार में पेस्ट किया, अगेन उसी प्रोडक्ट पे जाके उसके न्यू सेलर में फिर हमने देखा कौन कौन सी प्रोडक्ट सेल आउट हो रही है। That is called chain reaction. तो ये आपने chain reaction को ना ज़रूर इंप्लीमेंट करना है। और हमने हीलियम टेन के थ्रू देखा, फिर हमने उसके बाद मैनुअल हंटिंग भी देखी, keepa के थ्रू देखी, क्राइटेरिया को चेंज करके देखा, इवन दो हमने मैनुअल हंटिंग देखी, इसके बाद हम chain reaction जो है ना उसके थ्रू हमने देखा कि प्रोडक्ट्स को कैसे फाइंड आउट करते हैं। और होपफुली ये सारी चीज़ें जो आपको क्लियर हो गई होंगी। कोई क्वेश्चन है तो आप कर लीजिएगा और बाकी।